दे क्राइम और पाडरे अमारो एक मेक्सिकन ड्रामा है ये कहानी एक जवान प्रोहित पाडरी अमारो की है कैसे धर्म और जवानी की खीस्तान ने उसे एक विधर्मी पना दिया लेकिन इससे पहले कि हम इस कहानी को देखें अगर आपको मेरा काम पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, शेर और चैनल को सब्सक्राइब कर दे नौ न्युक्त पाडरी अमारो लोस रईस नाम की छोटी सी मुनसिपालिटी में पदस्था पित किया गया है नया नया पाडरी बना है धर्म के ग्यान से ओत प्रोत है पहुँचें, पाडरी अमारो ने उसे अपनी तरब से कुछ पैसे दे दिये अचानक से हुए इस कृत अग्यता का उस बुजुर के पास कोई जवाब नहीं था अमारो जवान और हैंसम है लोस्रेस गिर्जगर के बाहर खड़ी लड़कियों को अंदाजा भी नहीं है कि ये लड़का यहां का नया पाडरी होने वाला है जब वो गिर्जगर में खुसी रहा था यहां डियोनीसिया नाम की अजीब सी महीला माजूद है जितनी धार मिक दिखती है उतनी ही अंदर से चुड़ेल भी है एक जवान पादरी को आते देख उसे आने वाले आफ़त की भनक लग गई थी फादर बेनोट यहां उसका सीनियर प्रोहित होगा बहुत समय से यहीं पोस्टेट है पुरे लोस रेस में उसका बड़ा नाम है उसने मिसन के बड़े ही मातोकांची प्रोजेक्ट एक लोकल हॉस्पिटल बनाने की मुहिम छेड़ रखी है लोगों ने जम कर उसे डोनेशन भी दिया है यहां उसे फादर बेनोट को रिपोर्ट करना है मिसन के काम में उसका हाथ बटाना है पर हॉस्पिटल बनवाना इतना भी आसान नहीं है टाउन में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो चर्च के कामों पर आलोचनातमक रवया रखते हैं इन्ही में से एक डोन पाको है एक इंटलेक्ट्चुल है उसका बेटा रुबेन अभी अभी लोकल अकबार में रिपोर्टर बना है रुबेन की एक गल्फ्रेंड है उसका नाम इमीलिया है चर्च के कामों में बड़ी रूची लिया करती है वीकेंड में बच्चों को चर्च आकर धर्म सिख्षा पढ़ाया करती है रुबेन का पिता डोन पाको अक्सर उससे कहता है कि उसे एक धार्मिक लड़की के बचाए किसी लिबरल लड़की से अफैर रखना चाहिए पर रुबेन को जैसे अमीलिया ही पसंद है गेस्ट हाउस में पहली रात पादरी अमारो के लिए थोड़ी अजीब थी उसने देर रात फादर बेनोट के कमरे से एक महीला को बाहर आते देखा अगली सुबा जब फादर अमारो चर्च में कम्यूनियन दे रहा था डियोनीसिया की नजर एमीलिया पर हिटी की थी वो देख रही थी कि एमीलिया किस तरह नए पादरी को निहार रही है उसने उसके बॉइफरेंट रुबेन के कान भर दिये कहती है कि एमीलिया नए पादरी को पसंद करती है इस बात पर चर्च के बाहर एमीलिया और रुबेन में अच्छी खासी बहस हो गई अगली सुबा फादर बेनोट अमारों को ब्रेकफास्ट के लिए लोकल रेस्टोरेंट ले जाता है इस रेस्टोरेंट की मालकिन वही महीला है जो उस रात फादर बेनोट के कमरे से बाहर आ रही थी इस महीला का नाम अगुस्तिना है एमीलिया उसी की बेटी है लगता है यहां कि लोगों ने जम कर डोनेशन दिया है। यहां पादरी अमारों के लिए एमीलिया के अफेक्शन को देखा जा सकता है। आजकल वो पाप स्विगार के बहाने अक्सर चर्चाने लगी है। अमारों से अपनी इंटिमेसी सेयर करती है। आजकल उसने अपने बॉइफरेंड रुबेन से दूरियां बना ली। उसके फोन का भी कोई जवाब नहीं देती है। रुबेन उसके टाइप का नहीं है। उसे तो वो एक कमिनिश्ट लगता है। एक दिन डिनर के टाइम फादर बिनोट की एक दूसरे फादर फादर नतालियों से बहस हो जाती है। नतालियों टाउन से दूर किसानों के हक के लिए लड़ रहा है। वो हमेशा रिबल्स का साथ देता है। सहर का एक बड़ा ड्रग माफिया है चाटो अगोईलर। वो अफीम की खेती के लिए किसानों की जमीन हड़ परा है। जो किसान उसके लिए अफीम नहीं हुगाते हैं। वो उसे मौत के घाट उदार देता है। पुलिस प्रसासन सब उसकी जेब में है। जब बिनोट नातालियों पर आरोप लगाता हैं कि वो रेबल्स को भगाने और बचाने में मदद करता हैं। वो फादर बिनोट पर भड़ा गुटता है। कहता है कि क्या उसे पता नहीं है। टाउन में होस्पिटल बनाने के नाम पर कैसे माफिया चाटो अगोईलार के पैसों की मनी लॉंडरिंग की जा रही है। बाद में जब अमारो फादर नातालियों से पूछता है कि क्या मनी लॉंडरिंग वाली बात सही है। तो नतालियों कहता है कि उसे फिलाल सक भर है पर नतालियों ने चाटो और फादर बेनोट की मिली भगत के खिलाब सबूत जुटाना शुरू कर दिया है एक सुबा चाटो का एक आदमी फादर बेनोट को लेने आता है आज माफिया के बेटे का बेप्तिजम सेरोमोनियल है फादर नतालियो के एक आदमी ने इस सेरोमोनियल में फादर बेनोट और चाटो अगोईलार की एक साथ कई फोटो एक लोकल न्यूजबेपर में लीग कर दी नतालियो के पास सारे सबूत थे कि कैसे फादर बेनोट एक ड्रग काटेल के पैसे को विदेशी फंडी के नाम पर लॉंडर कर रहा है अखबार में इस खबर प्रार्टिकल लिखने वाला एमिलियो का बोई फ्रेंड रूबेन था अगली सुबा जब इस कांड का खुला सा मार्केट में आया तो खबर ने पूरे टाउन में संसनी फैला दी एमिलिया ने भी अपने आराधियों के खिलाप ऐसी खबर लिखने के लिए रूबेन को जम कर खरी खोटी सुनाई बाद में मामला दबाने के लिए बिनोट ने सहर के मेयर की मदद ली सारे लॉंडर किये पैसों को मुंसिपालिटी से मिले डोनेशन की तरह दिखा दिया इधर भी सबको भी इस स्कैंडल की कोई खास चिंता नहीं थी उसे थोड़ी चिंता थी तो फादर नातालियों की वो बेवज़ा किसानों के मामले में उलच रहे उसने नातालियों पर लगाम लगाने के लिए उसे नन्स ट्रेनिंग सेंटर में ट्रांसफर कर दिया जब ये खबर अमारों ने फादर नातालियों को सुनाई तो उसने कॉन्वेंट में पादरी बनने से पूरी तरह मना कर दिया चाहे इसके लिए कोई भी खामियाज़ भगतना पड़े कुछ दिनों बाद जब फादर बेनोट के मनी लॉंडरिंग वाला मामला साफ हो गया तब अमारू ने चर्च में ऐसा उपदेश दिया जैसे वो कह रहा हो कि इसके लिए डोन पाको और उसके परिवार को माफ नहीं किया जाना चाहिए बाद में पागल डियोनीसिया ने कुछ महिलाओं को इखटा करके रूबेन के पिता डोन पाको के घर पर पत्थर फेके और नारेबाजी की उस राज जब अमारो लंच के लिए गुस्तिना के रेश्टरेंट में जाता है यहाँ एमीलिया उससे कहती है कि एक तरह से डोन पाको के घर लोगों ने पत्थर फेक कर अच्छा ही किया उसे अब रूबेन और उसके परिवार से ज़्यादा मतलब नहीं है उसके हिसाब से वे विधर्मी है एमीलिया धार्मिक है और उसे नया पादरी अमारो पसंद है उसने जल्दी ही रूबेन से भी ब्रेक अप कर लिया रूबेन जानता है कि एमीलिया ने उसे इसले नहीं छोड़ा है कि वो फादर बेनोट के करप्सन का खुलासा कर रहा था या धर्म पर कीचड उचालता है बल्कि उसने उसे इसले छोड़ दिया क्योंकि वो नए पादरी अमारो को पसंद कर दी है उस साम उसने सडक पर अमारो पर हमला कर दिया और उसकी पिटाई की एक तो अमारो की वज़ा से लोगों ने उसे घर पर पत्थर फेके और दूसरा के उसी गल्फरंड एमीलिया उससे दूर चली गई लेकिन ऐसा करना रुबेन को और भी भारी पढ़ने वाला था एमीलिया उसे विलेन और अमारो को हीरो समझने लगी है उस रात चर्च पूरी थरा सुनसान था अच्छा मौका था अमारो और एमीलिया पहली बार इतने करीब आये थे इसके बाद कुछ दिनों तक वे बहाने से एक दूसरे से मिलते रहे अमारो ने ज़्यादा समय उसके साथ कुजारने के लिए अपने एक असिस्टेंट मार्टीन को मिले घर का एक छोटा सा कमरा ले लिया उसकी एक मानसी करूप से बधिर बेटी है उसके बगल का कमरा खाली पड़ा है अमारो ने मार्टीन को कहा कि वो यहाँ एमीलिया को नन बनने के लिए तयार करेगा लेकिन वो ध्यान रखे कि इस बारे में किसी से कुछ ना कहें जाहर सी बात है कि वो यहाँ एमीलिया को कोई नन बनने के लिए तयार नहीं करने वाला है पर सब कुछ समझते वे भी मार्टिन पादरी की बात नहीं टाल सकता है धीरे धीरे उनका फेर हर सीमा पार करता गया एमिलिया चाहती है कि अमारो प्रिष्ठुट छोड़ कर उसके साथ साधी कर ले उसे उमीद है कि अमारो उससे इतना प्यार तो करता ही है कि कम से कम अपना प्रोफेशन तो छोड़ ही सकता है पर आमारो का जवाब सुनकर उसे निरासा होती है वो प्रिष्ट होड नहीं छोड़ सकता है कहता है कि क्या मैं सब छोड़ कर मामूली सा सिविक टीचर बन जाओ मेरी इतनी सारी पढ़ाय लिखाए ऐसे ही बरबात कर दू जाहिर सी बात है कि पादरी अमारो उसे साधी नहीं करने वाला है वो भी अपनी मा अगुस्तिना की तरह एक प्रिष्ट का मातरा फैर बन कर रह जाएगी एक दिन मार्टीन फादर अमारो और एमीलिया के बारे में फादर बिनोट को सब बतला देता है कैसे वो उसके घर के एक कमरे का इस्तिमाल एमीलिया से मिलने के लिए कर रहा है जब फादर को पता चलता है तो वो सेक्सोन के घर पर उसे रंगे हाथों पकड़ता है पर अमारो उल्टे फादर बिनोट पर ही आरोप लगाने लगता है कहता है कि अगर मेरा फेर गलत है तो उसका और अगुस्टीना का मिलना भी पाप है कुछ दिनों बाद ही अमारो ने मिलने का नया कमरा ढूंड लिया पर जब वो ये बात एमीलिया को बतलाता है वो कहती है कि मैं प्रेग्नेंट हूँ इस खबर ने अमारो को अपसेट कर दिया है कुछी दिनों में एक और समस्या सर पर आ पड़ी फादर बेनोट को दिल का दोरा पड़ा है अब चर्च और होस्पिटल बनवाने की सारी जिमेदारी उसके सर पर आ पड़ी है जब फादर बेनोट बीमार पड़ा अमारो ने उसके सहयोगी माटीन को नौकरी से निकाल दिया क्योंकि उसने फादर बेनोट को उसके और एमीलिया के बारे में बताया था बेचारे माटीन को अपनी अपंग बेटी के साथ वहाँ से जाना पड़ा अमारो ने उस पर जरा भी दया नहीं की इधर जब वो एमीलिया से मिलता है कहता है वो नौ महीने विला अल्दामा में रहे वहां रहकर बच्चे को जन्दे फिर बच्चा किसी अनाथालाय में दान कराए मैं एक प्रीश्ट हूँ और तुम पहले से जानती थी कि मैं कोई रिस्ते में नहीं बन सकता हूँ पर एमीलिया कहती है कि जो हो जाए वो अपना बच्चा अनाथालाय में नहीं देगी तब अमारो उसे एक उपाय सुझाता है कहता है कि क्यो ना वो वापस अपने बॉइफ्रेंट रूबेन के पास चली जाए उससे साधी करके बच्चा रूबेन के नाम पर ही जने रूबेन आजकल मेक्सिको सिटी में एक नए अख़बार के लिए काम करता है नौकरी भी पहले से बड़ी है एमीलिया को उमीद है कि वो उससे साधी करने के लिए मान जाएगा पर जब वो रूबेन से मिलती है वो उसे वापस अपनाने से मना कर देता है वो अपनी जिंदगी में आगे बढ़ चुका है अब एमीलिया से पला ज़ाडने का अमारों के पास कोई चारा नहीं बचा वो मजबूरन डियोनीसिया से मिलता है डियोनीसिया बच्चा अबोट करने के कई क्लिनिक जानती है पर पादरी को पैसे खर्च करने होंगे अमारों नैतिक रूप से भरष्ट हो चुका है अब तो फादर नतालियो भी उसकी पॉल खोलने के लिए वहाँ नहीं रहेगा बिस अपने रेबल्स की मदद के आरोप में उसे प्रिष्ट हुट से बरखास्त कर दिया है एक रात वो डियोनीसिया के साथ एमीलिया को किसी क्लिनिक में ले गया यहां उसका एबोशन होने वाला है पर एबोशन के दौरान कुछ गडबड़ी हो जाती है एमीलिया का खून बंद नहीं हो रहा है दूसरे होस्पिटल लेने के करम में तडबते हुए गाड़ी में ही उसकी मौत हो गई अगली सुबह अमारो मासूम सी सूरत लेकर चर्च में एमीलिया की आखरी सिरुमनी करता है एक समय था जब वो नया नया लोसरेस आया था तब उसमें धर्म के आदर्स भरे हुए थे पर वो इसे अपने जीवने प्रैक्टिस नहीं कर पाया दुनिया के सामने वो किसी संथ की तरह है पर असल में डियोनीस्या की तरह ही विकेड है पूरा लोसरेस जानता था कि एमीलिया का बॉइफरेंड रुबेन है सब यही बाते कर रहे हैं कि विधर्मी टोन पाको के बेटे रुबेन ने एमीलिया को गर्वती करके छोड़ दिया और जब एबोशन के दारान कम्प्लिकेशन हो गए तो फादर अमारो ने एमीलिया की जान बचाने की पूरी कोसिस की एमीलिया को हस्पिटल लेने के दारान फादर की गाड़ी में ही बेचारी की मौत हो गई फादर अमारो किसी संद से कम नहीं है पर भले ही सहर कुछ भी बाते करे वो चर्च में कितना भी दिखावा कर ले फादर बेनोट और मार्टीन जैसे कुछ लोग है जो उसका राज जानते है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक, शेर और चैनल को सब्सक्राइब कर दे अभी तक बने रहने के लिए शुक्रिया